नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। RSP के मुख्य कार्यपालक अधिकारी श्री अश्विनी कुमार कहते हैं, निष्पादन करने के लिए योजना बनाना जरूरी। सेल की इस्पात खपत बढ़ाने के लिए नई पहल। देश भर में कार्यशालाओं और सम्मेलनों का कर रहा है आयोजन। और सेल Rourkela Steel Plant में स्वच्छता पखवाड़ा अभियान प्रारंभ। अब समाचार विस्तार से। Rourkela Steel Plant RSP के सीईओ श्री अश्विनी कुमार ने 16 मार्च को एचआरडी सेंटर में आयोजित तालमेल के बारहवें सत्र के दौरान उपस्थित संभागियों को संबोधित करते हुए कहा, निष्पादन करने के लिए योजना बनाने की जरूरत है। कार्यशाला में प्लांट के विभिन्न यूनिटों के कुल 67 से अधिक अधिकारियों ने भाग लिया। कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के प्रधान भी मंच पर उपस्थित थे। सेल की वार्षिक व्यापार योजना बैठक का जिक्र करते हुए सीईओ ने कहा कि आने वाले वित्त वर्ष को सफल बनाने के लिए हर एक को सपने देखने, योजना बनाने और निष्पादन करने की आवश्यकता है। उन्होंने आगे कहा कि लक्ष्यों का सपना देखना उनकी उपलब्धियों में सहायता करता है। श्री कुमार ने अपनी उम्मीद से परे प्रदर्शन करके रिकॉर्ड बनाने में प्रयास करने हेतु RSP कर्मी समूह की प्रशंसा की और टीम RSP से आग्रह किया कि वे नए वित्त वर्ष में अपने निष्पादन में आगे और अधिक सुधार लाएं। मुख्य कार्यपालक अधिकारी ने सकारात्मक होने और लक्ष्यों को समझने के लिए और अधिक सोचने पर बल दिया। श्री कुमार ने प्लांट के लाभ के लिए वांछित बदलाव लाने हेतु प्रत्येक को अपनी शक्ति एवं क्षमता का सिंहावलोकन करने और समझने तथा RSP की गरिमा की ऊंचे शिखर तक ले जाने हेतु प्रत्येक से आग्रह किया। इसके बाद आयोजित विचार विमर्श सत्र के दौरान संभागियों ने प्लांट के निष्पादन को प्रभावित करने वाली विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की और पद्धतियों एवं प्रक्रियाओं में सुधार से संबंधित सुझाव भी दिए। सीईओ के साथ साथ कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन ने प्रत्येक विषय पर स्पष्ट रूप से बातचीत की और आश्वासन दिया कि समस्याओं का हर संभव ध्यान रखा जाएगा।
उप महाप्रबंधक सीपीटीआई श्री सागर महांती ने जनसमूह का स्वागत किया और धन्यवाद भी ज्ञापित किया। उल्लेखनीय है कि जनवरी 2017 में श्री अश्विनी कुमार के मार्गदर्शन में प्रारंभ की गई तालमेल पहल सीईओ और युवा अधिकारियों के बीच संचार का प्रत्यक्ष चैनल स्थापित करने के लिए तैयार किया गया है, जो कार्य योजनाओं के कार्यान्वयन स्तर पर रहते हैं। इस पहल ने निचले स्तर पर कार्यरत अधिकारियों के बीच स्वामित्व और सशक्तिकरण की भावना को मजबूत किया है, जिससे अब उन्हें अपने विचारों और समस्याओं को शीर्ष प्रबंधन के साथ स्वतंत्र रूप से चर्चा करने का अवसर मिल रहा है। सेल घरेलू इस्पात खपत बढ़ाने के लिए अपनी गतिविधियों को जारी रखते हुए लगातार नए पहल कर रहा है और इस्पात उपभोग करने वाले लोगों की संख्या बढ़ाने के लिए उन्हें इस्पात के विभिन्न उपयोगों से रूबरू करा रहा है। इस दिशा में और आगे बढ़ते हुए सेल पूरे देश भर में SAIL structural the future of steel design शीर्षक से कार्यशालाओं और सम्मेलनों की एक श्रृंखला का आयोजन कर रहा है, जिसका उद्देश्य स्ट्रक्चरल विशेष रूप से पैरेलल फ्लेंज बीम सेक्शन के बाजार को बढ़ावा देना है। इसी कड़ी में आज एक सम्मेलन का आयोजन देहरादून में किया गया। दुनिया भर के विभिन्न तरह के निर्माण गतिविधियों में स्ट्रक्चरल का उपयोग बहुतायत से किया जा रहा है, क्योंकि इससे हल्के ढांचों को खड़ा करने में मदद मिलती है, निर्माण में आसानी होती है, निर्माण में कम समय लगता है, किफायती होता है, सुरक्षा के लिहाज से उपयुक्त होता है, इमारत को मजबूती प्रदान करता है तथा साथ ही डिजाइन को सुंदर बनाता है। सेल अपने दुर्गापुर इस्पात संयंत्र और इसको इस्पात संयंत्र में अत्याधुनिक नई यूनिवर्सल सेक्शन मिल की उच्च गुणवत्ता वाली इस्पात उत्पादन सुविधाओं के जरिए उपभोक्ताओं को स्ट्रक्चरल सेक्शन उपलब्ध कराने में अग्रणी स्थिति में है। इन सम्मेलनों के जरिए सेल देश में निर्माण और बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में स्ट्रक्चरल स्टील्स के उपयोग को बड़े स्तर पर बढ़ावा दे रहा है और सेल का पैरेलल फ्लेंज सेक्शन किस तरह से फ्यूचर ऑफ स्टील डिजाइन निर्माण आगे बढ़ाएगा उसे विस्तृत आयाम दे रहा है। विभिन्न राष्ट्रीय स्तर की परियोजनाओं में गुणवत्ता वाले इस्पात की आपूर्ति से लोगों को बड़े पैमाने पर लाभ पहुंचा है। अब तक क्षेत्रीय आधार पर चंडीगढ़, नागपुर, वाराणसी, अहमदाबाद, पुणे, चेन्नई, हैदराबाद आदि में सम्मेलन हो चुके हैं। इसी तरह कंपनी की इंदौर, कोटा, बोकारो, जयपुर, कोयम्बटूर आदि जगहों पर भी सम्मेलन करने की योजना है। इन सम्मेलनों में आर्किटेक्ट, डिजाइनर, प्रतिष्ठित स्थानों के प्रोफेसर, सलाहकार, ग्राहक और डीलर, परियोजनाओं के मालिक, रेलवे, अग्रणी सार्वजनिक उपक्रमों, राज्य सरकार के कार्यालयों और बिल्डरों संघों के प्रतिनिधि शामिल होते हैं। कंपनी ग्राहकों की वास्तविक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिहाज से अपने बड़े ग्राहकों को सीधे उनके पास जाकर उत्पादों के बारे में जानकारी दे रही है और उनकी जरूरतों को समझ रही है। ये सभी उपाय बड़े पैमाने पर इस्पात की खपत को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी।
SAIL Rourkela steel plant RSP में स्वच्छता पखवाड़ा अभियान का प्रारंभ 16 मार्च को सोशल मीडिया पर संदेशों के माध्यम से जागरूकता कार्यक्रम और स्टील प्लांट एवं इस्पात शहर में होर्डिंगों को लगाने के साथ हुआ। स्वच्छता पर सार्वजनिक घोषणा प्रणाली के माध्यम से प्लांट के मेन गेट और संस्कार गेट में घोषणा भी प्रारंभ की गई, जो 31 मार्च तक जारी रहेगा। RSP में स्वच्छता पखवाड़ा के पालन के लिए कई कार्यक्रमों की आयोजना आयोजन बनाई गई है। इसके तहत सफाई अभियान इस्पात शहर के साथ साथ बस्तियों में जागरूकता कार्यक्रम शामिल है। वर्क्स और नॉन वर्क्स क्षेत्र में कई प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगी, जैसे हाउसकीपिंग एवं कैंटीन की साफ सफाई शामिल है। प्लांट और इस्पात शहर में 28 मार्च को बड़े पैमाने पर शपथ ग्रहण समारोह भी रखा गया है। स्वच्छता पखवाड़ा समारोह के उपलक्ष्य में कैंटीन के कचरों के लिए एक बायोडाइजेस्टर का स्थापन और उद्घाटन की भी योजना है। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।